Twin flame journey में आप हैं और REPEATING ANGEL NUMBERS आपको दिखाई दे रहे हैं। क्या मतलब है इन सब का? देखिए, एंजल नंबर्स कोई भी देख सकते हैं, स्पिरिचुअल पर्सन है वो भी देख सकते हैं, कोई बच्चा है वो भी देख सकता है, और एज आपकी कितनी भी ज़्यादा हो तो भी आपको एंजल नंबर्स दिखने, नोटिस होना एकदम से शुरू हो जाएगा। तो एंजल नंबर्स दिखने का मतलब हर समय ये नहीं है कि आप, हो सकता है twin flame journey में हो, तो बिना बात में आप ओवर एक्साइटेड या पेन में आने की ज़रूरत नहीं है। एंजल नंबर्स का मतलब ही यही है कि आपके आसपास दैवीय शक्तियाँ आसपास हैं, आपकी हेल्प कर रही हैं, आपको सपोर्ट कर रही हैं। अब जस्ट आपने ये देखना है कि मैं उस समय क्या सोच रहा था या सोच रही थी, क्या प्लान कर रहा था या कर रही थी कि मुझे ये एंजल नंबर एकदम से दिखा, और मैंने ये कब से ये नोटिस करना शुरू करा कि मुझे एंजल नंबर्स दिख रहे हैं। ठीक है, ये हुई बात सभी के लिए। अब बात करते हैं ट्विन फ्लेम के रिपीटिंग नंबर्स। तो आप क्यों रिपीटिंग नंबर्स देख रहे हैं? ये एंजल नंबर कौन से हैं जो कि ट्विन फ्लेम में ही ज़्यादातर दिखाई देते हैं? अगर आप ट्विन फ्लेम हैं तो आप इस जर्नी में डाइव डीप ज़रूर करना चाहेंगे, मतलब और भी ज़्यादा अपने अंदर गहरे में उतरना ज़रूर चाहेंगे, और उतरना भी चाहिए क्योंकि इसके उतरे बिना आपको समझ में कुछ भी नहीं आएगा कि मैं कौन हूँ। बेसिकली आप क्या हैं, क्या सोल हैं, क्या करने के लिए आए हैं, ये कोई और पर्सन आपको नहीं बताएगा। इवन twin flame journey में भी डीएम आपको नहीं बताएँगे तुम कौन हो, क्या करना है। आपको वो ट्रिगरिंग के थ्रू आपको लेसन्स मिलेंगे, तब आप जानबूझकर या, अम, डिवाइनली गाइडेड होकर मेडिटेशन में ऑटोमेटिकली उतरने लगेंगे, समझने लगेंगे, तब आपको समझ में आने लगेगा कि मुझे एग्जैक्टली करना क्या है। क्योंकि, uh, you know that there is no shortcut to achieve spiritual growth. Spiritual growth के लिए आप ये नहीं कहेंगे कि क्या शॉर्टकट है, जल्दी से जल्दी हम पहुँच जाएँ यहाँ तक। हर चीज़ के लिए टाइम लगता है, पेशेंस चाहिए होता है, मेहनत लगती है। बिना मेहनत के आप जिस तरह से कोई भी एक कोर्स या कोई भी एक, अम, थ्री डी लेवल का अचीवमेंट नहीं पा सकते हैं, शॉर्टकट वे में नहीं पा सकते हैं ना। डॉक्टर बनना है तो क्या आप एक आध साल में एक आध क्लास अटेंड करके बन सकते हैं? नहीं बन सकते ना, पूरी थॉरो स्टडी करनी पड़ेगी। तो सेम ये twin flame journey का है। आप चाहे कोई भी लेवल पर हों, कोई भी प्रोफेशनल लेवल पर हों, twin flame journey का महसूस होते ही आपको एकदम से समझ में आने लगेगा कि ये twin flame journey ही है और ये रिपीटिंग नंबर्स है। सेल्फ ग्रोथ के लिए, एक्सपेंशन के लिए और इनर हीलिंग के लिए ट्विन फ्लेम के साथ कोऑपरेट करना, ये आपका सबसे ज़्यादा।
मेन काम है। Yoga, meditation, chakra healing etcetera, ये सभी इनर वर्क का ही पार्ट है, ठीक है। मिसअंडरस्टैंडिंग है तो वो दूर करनी है, पुश एंड पुल की जो एनर्जी है वो दूर करनी है, सेपरेशन को let go करना है और ये सब बातों को क्लियर करके अपने लिमिटिंग लिमिटिंग बिलीफ्स को पीछे छोड़ना है। लिमिटिंग बिलीफ्स, अरे ऐसे तो करना ही होता है, ये तो करना ही पड़ता है, इतना तो करना ही होगा, घर मकान तो बनाना ही है, जॉब तो हम छोड़ ही नहीं सकते, एंड this and that. जि, जितने भी आपके बंधन हैं उनको छोड़ने के लिए अगर आप रेडी हैं देन आप सक्सेसफुल हो सकते हैं TWIN FLAME JOURNEY में। लेकिन आपके बिलीफ सिस्टम आपकी पैरों को बेड़ियों से बांधे हुए हैं तो फिर आपका सुनना समझना TWIN FLAME JOURNEY के बारे में और एक्शन लेना तो थोड़ा मुश्किल ही हो जाएगा, ठीक है। We have a choice to earn self love. Self love selfishness नहीं है, अपने आप को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम परिवार में रहते हैं या अकेले भी रहते हैं तो भी अगर हम खुद को नहीं समझ पाते तो फिर हमें मुश्किलें आएँगी ही आएँगी, ठीक है। तभी हम परिवार में रहते हुए हम ये कहते हैं इसने ये नहीं किया, उसने वो नहीं किया, उसने वो नहीं किया, चाहे वो बड़ा हो छोटा हो, अपना ही बच्चा हो। हम क्या कर रहे हैं बेसिकली हमें ये देखना होगा, ठीक है। और ये ज़्यादा टाइम लेते ना ना लेते हुए आपको बताती हूँ, अपना पर्सपेक्टिव आपको चेंज करने के लिए रेडी रहना चाहिए, क्योंकि every action has a reaction, ये आपको मालूम है। तो ट्विन फ्लेम में रिपीटिंग नंबर्स हैं इलेवन इलेवन, जो कि आप जानते ही हैं, इसका मतलब है न्यू अपॉर्चुनिटी, न्यू बिगिनिंग। किसी भी लेवल की हो सकती है, आप किसी भी लेवल के किसी भी प्रोफेशन, प्रोफेशन में आप हो सकते हैं, कोई भी एज हो सकती है। तो अब आप समझिए कि आपके न्यू बिगिनिंग किस तरह की है। सबके लिए एक ही चीज़ नहीं होगी, सबके लिए एक ही चीज़ अप्लाई नहीं होगी, ये चीज़ समझ लीजिए। ट्रिपल टू अगर आप TWIN FLAME JOURNEY में रिपीटिंग नंबर देखते हैं तो इट मीन्स यूनियन का साइन है, हो सकता है ट्विन फ्लेम आपको मिले या फिर आपकी नेगेटिव एनर्जी रिलीज हो, ये चीज़ का संकेत भी है और गाइडेंस भी है। सेवन वन सेवन या वन सेवन वन सेवन या वन सेवन वन, ये आप नंबर देखते हैं तो इसका मतलब आपको एंजल्स कह रहे हैं कि prioritise your work to choose your personal growth. आपको एग्जैक्टली करना क्या है, प्रायोरिटाइज तो कीजिए, आप सौ काम एक साथ करते हैं, ये भी करना वो भी करना है, है ना, लेकिन असल में प्रायोरिटाइज कीजिए कि मुझे पहले क्या करना है, सबसे इम्पोर्टेंट काम क्या है। तो ये नहीं है कि सारे काम इम्पोर्टेंट है तो सारे काम एक साथ करें, तभी तो रिजल्ट आता नहीं है। तभी तो मान लीजिए ढेर सारी प्रॉब्लम है तो आप कहते हैं कि सारी प्रॉब्लम का छुटकारा एक बार में हो जाए, जैसे कि आप कहते हैं कि सारी पूजाएँ कर दो मैडम एक ही दिन में हो जाएगा, ऐसे नहीं होता। हर दिन का अलग डेट ही होते हैं, अलग मुहूर्त होता है, तो एक ही दिन में निपटाना से तो कुछ नहीं होता है। इसीलिए समस्याएँ हैं ढेर सारी तो वन बाय वन चलते जाइए। एक समस्या को पकड़िए, प्रायोरिटाइज समस्या कौन सी है जो कि आपके दिल, दिमाग और शरीर को हिलने नहीं दे रही, तो फिर आप उस समस्या को पकड़िए, उसका सोल्यूशन निकालिए। इसी तरह से क्या चीज़ प्रायोरिटाइज है, मेरा मेन काम क्या है, उस चीज़ को पकड़िए और उस काम को करना शुरू कर दीजिए। अब अगर रिपीटिंग नंबर आपको सेवन वन वन दिखाई देता है तो it means major shift and a new spiritual shifts आपकी ज़िंदगी में है और स्पिरिचुअल अपॉर्चुनिटीज़ भी आपकी लाइफ में हैं। स्पिरिचुअली आप ऑलरेडी हैं हायर सेल्फ में, तो और भी ज़्यादा एक नया लेवल का आपको स्पिरिचुअल जर्नी आपको देखने, सुनने, समझने को मिल ही जाएगी अगर आप सेवन वन वन ज़्यादा देखते हैं तो। डबल सिक्स डबल सिक्स अगर आप नंबर देखते हैं तो एंजल्स कह रहे हैं कि do not hold tight anything. किसी भी चीज़ को, किसी भी सिचुएशन को डीएम भाग रहे हैं, उसको पकड़ने की ज़रूरत नहीं है। मेरी सिचुएशन हाथ से निकल रही है, मेरा घर बिखरने वाला है, जस्ट जस्ट रिलैक्स्ड। जो भी होगा वो बिल्कुल सही चीज़ के लिए ही हो रहा है, कुछ भी गलत नहीं होगा। मिसअंडरस्टैंडिंग दूर कीजिए अपने ट्विन फ्लेम से, या कोई भी आपके सर्कमस्टांसेस हो रहे हैं तो ये आपका पर्सपेक्शन को चेंज करेगा, आपके दृष्टिकोण को बदलेगा। डबल सिक्स डबल सिक्स का मतलब है कि स्पिरिचुअली आप हाई तो होंगे ही होंगे, मटेरियलिस्टिकली भी आपको बहुत कुछ मिलने वाला है और साथ ही साथ गाइडेंस है कि किसी भी चीज़ को एकदम रिजिड मत होइए, फ्लेक्सिबल हो जाइए, होल्ड टाइटली मत कीजिए, एक्सेप्ट कीजिए हर चीज़ को and accept again and again. ये वाला नंबर देखने का यही अर्थ है। ट्रिपल फोर दिखता है या डबल फोर या या क्वाड्रुपल फोर आपको दिखता है तो इसका मतलब है कि आप हाईली इंट्यूटिव हैं, सेंसुअल हैं, फिजिकल सेंसेशन भी आपको होती होगी और हो सकता है कि मैरिज का भी प्रपोजल आए आपको ट्विन फ्लेम से ही, ऐसा हो सकता है। और ये समझिए कि ट्रिपल फोर देखने का मतलब twin flame journey में एक ब्रिलियंट आउटकम आपकी लाइफ में आने वाला है। वो ब्रिलियंट आउटकम किस चीज़ का होगा ये डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ के बारे में सबसे ज़्यादा कंसंट्रेटेड हैं। बेसिकली देखा जाए तो फाइनेंशियली आपको स्ट्रांग बनाने के लिए या फाइनेंशियल स्टेबिलिटी के लिए ये नंबर आपको repeating number, angel number twin flame journey में दिखाई दे रहा है, क्योंकि आप फाइनेंशियल क्राइसिस से भी गुजर रहे होते हैं twin flame journey में। तो ये थे आपके repeating numbers eleven eleven, triple two, seven one seven, seven one one, double six double six, four four four. इस तरह के जो रिपीटिंग नंबर्स हैं ये आपके लिए कुछ स्पेशल ही कहना चाहते हैं और साथ ही साथ गाइडेंस देना चाहते हैं। Thank you so much, all the best.